Hello guys, welcome to CSS tutorial series. Guys, आज के इस लेक्चर के इनसाइट हम CSS Colors के ऊपर डिस्कस करेंगे। गाइस, इस लेक्चर के इनसाइट हम CSS की हेल्प से टेक्स्ट को कलर देना सीखेंगे। गाइस, इस टॉपिक को हम एक रियल एग्जांपल के बेसिस पे समझेंगे। तो गाइस, प्लीज इस लेक्चर को आप लास्ट मोमेंट तक वॉच करें क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं।
गाइस, अगर आप HTML के थ्रू कोई Website बनाते हैं और उस Website का कलर आप सेट करना चाहते हैं तो आप CSS की हेल्प से उस Website का कलर सेट कर सकते हैं। CSS की हेल्प से आप किसी HTML element का color change कर सकते हैं, उसके बैकग्राउंड का color change कर सकते हैं, उसकी बॉर्डर का कलर आप चेंज कर सकते हैं। CSS का कलर सेट करने के लिए जो वैल्यू आप डालेंगे उसके लिए CSS ने 6 टाइप्स दिए हैं। इनमें से किसी एक टाइप का यूज करके आप कलर सेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले उन 6 टाइप्स को स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर जो फर्स्ट टाइप दिया हुआ है उसका कहना यह है कि आप जितने भी प्री डिफाइंड कलर के नेम होते हैं उनका यूज करके आप कलर सेट कर सकते हैं। सेकंड टाइप ये कहता है कि आप RGB वैल्यूज का यूज करके कलर सेट कर सकते हैं। RGB का फुल फॉर्म होता है रेड, ग्रीन और ब्लू, और इनकी रेंज स्टार्ट होती है 0 से और हाईएस्ट रेंज जो होती है वो होती है 255, यानी कि 255 से ज़्यादा आप यहाँ यूज नहीं करेंगे, ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए, थर्ड जो टाइप है वो ये कहता है कि आप HEX वैल्यू का यूज करके भी कलर सेट कर सकते हैं। HEX का फुल फॉर्म होता है हेक्साडेसिमल, यानी कि हेक्साडेसिमल वैल्यूज का यूज करके भी आप कलर सेट कर सकते हैं। जो फोर्थ टाइप है वो ये कहता है कि आप HSL वैल्यूज का यूज करके भी कलर सेट कर सकते हैं। HSL का फुल फॉर्म होता है HU saturation and lightness. आगे इसी एग्जाम्पल के इनसाइट इसका यूज करके भी हम देखेंगे। चलिए, जो फिफ्थ टाइप है वो ये कहता है कि आप RGBA वैल्यूज का यूज करके भी कलर सेट कर सकते हैं। RGBA का फुल फॉर्म होता है red, green, blue, alpha. Alpha का यूज कलर को ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए किया जाता है। जो सिक्स टाइप होता है वो ये कहता है कि आप HSLA का यूज करके भी कलर सेट कर सकते हैं। HSLA का फुल फॉर्म होता है HU saturation lightness alpha. यहां पर भी अल्फा का यूज कलर को ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए किया जाता है। अब इन 6 टाइप्स को हम step by step with example समझ लेते हैं। तो चलिए मैं इन्हीं टाइप्स को पैराग्राफ की इनसाइड डाल देता हूं। यहाँ पर जो पहला टाइप है उसको मैंने पैराग्राफ की इनसाइड डाल दिया। अब इसको भी मैं पैराग्राफ की इनसाइड डाल देता हूँ, इसको भी पैराग्राफ की इनसाइड डाल देते हैं।
इसको भी पैराग्राफ के इनसाइड डाल देते हैं, इसको भी पैराग्राफ के इनसाइड डाल देते हैं और इसको भी पैराग्राफ के इनसाइड डाल देते हैं। मैंने इनको पैराग्राफ के इनसाइड इसलिए डाला है ताकि मैं इनके ऊपर CSS अप्लाई कर सकूं और आपको बता सकूं कि ऐसे कौन से तरीके हैं जिनकी हेल्प से आप CSS का यूज़ करके अपनी HTML website को कलरफुल बना सकते हैं। तो यहाँ पर जो हेड सेक्शन है उसके इनसाइड में स्टाइल टैग का यूज़ कर रहा हूँ और इसके इनसाइड में मेरे CSS का कोड लिखूँगा। तो यहाँ पर जो पैराग्राफ्स मैंने बनाए हैं सबके लिए मैं क्लास असाइन कर देता हूँ ताकि और बेटर तरीके से मैं आपको समझा सकूँ। यहाँ क्लास का नेम मैं नेम दे रहा हूँ और इसके इनसाइड जो क्लास है उसका नेम मैं RGB दे रहा हूँ। इसके इनसाइड जो क्लास मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका नेम मैं HEX दे रहा हूँ। इसके इनसाइड जो मैं क्लास यूज़ कर रहा हूँ उसका नेम मैं HSL दे रहा हूँ। इसके इनसाइड जो क्लास मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका नेम मैं RGBA दे रहा हूँ और इसके इनसाइड जो क्लास मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका नेम मैं HSLA दे रहा हूँ। ठीक है, तो सबके लिए मैंने क्लासेस भी दे दी है। अब सबसे पहले जो फर्स्ट टाइप है उसका यूज़ करके देखेंगे। चलिए क्लास के लिए सबसे पहले हम डॉट लगाते हैं, फिर क्लास का नेम लिखते हैं, फिर हम इसको डिफाइन करते हैं। अब मैं यहाँ पर इसका जो कलर है वो चेंज करना चाहता हूँ, तो मैं यूज़ करूँगा कलर प्रॉपर्टी को और इसके बाद कोई भी एक नेम दूंगा, जैसे कि मैं इसका कलर रेड करना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, नेम दे दिया रेड। चलिए मैं रन करके आपको बताता हूँ। राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पर ओपन इन ब्राउजर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो क्या हो चुका है, रेड हो चुका है। चलिए मैं इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करना चाहता हूं तो मैं यहाँ पर यूज करूंगा प्रॉपर्टी बैकग्राउंड कलर और बैकग्राउंड कलर जो है मैं यहाँ पर दे देता हूँ ब्लैक। सेव करते हैं इसे और रीलोड करके चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो क्या हो चुका है, रेड हो चुका है। इसका जो कलर मैंने अभी रेड दिया था इसका मैं कलर वाइट कर देता हूँ।
रीलोड करते हैं, आप देख सकते हैं इसका कलर जो है वाइट हो चुका है। मैं इसका जो विड्थ है वो कम कर देता हूँ। इसका विड्थ मैं यहाँ पर 300 पिक्सल कर देता हूँ ताकि थोड़ा बेटर दिखाई दे सके। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो विड्थ है वो कम हो चुका है। थोड़ा सा इसे पेडिंग दे देते हैं। पेडिंग में यहाँ पर 30 पिक्सल दे देता हूँ। इससे ये होगा कि लेफ्ट से, राइट से, टॉप से, बॉटम से, सभी जगह से ये 30 पिक्सल जो है वो सेट हो जाएगा। अब थोड़ा और बेटर दिखाई दे रहा है। इसका अलाइनमेंट भी सेट कर देते हैं। तो मैं यहाँ पर इसका जो अलाइनमेंट है वो सेंटर कर देता हूँ। रीलोड करते हैं। अब आप देख सकते हैं बहुत बेटर दिखाई दे रहा है। गाइस, मैं इतना सारा प्रॉपर्टी आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि ये बेटर दिख सके, ताकि आपको देखने में अच्छा लगे और समझने में भी मजा आए। हमारा फोकस केवल कलर सेट करना है। चलिए, तो बाय नेम तो आपने यूज कर लिया यहाँ पर। अब आगे बढ़ते हैं और अब RGB वैल्यू का यूज करते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको एज it is copy कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, ठीक है। और क्लास का नेम चेंज कर देता हूँ क्योंकि अब हम RGB वैल्यूज़ को देखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्लास का नेम चेंज कर दिया RGB, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर RGB वैल्यू कैसे सेट करते हैं उसको देख लेते हैं। हमें लिखना है यहाँ पर RGB और उसके बाद यहाँ पर यहाँ जो वैल्यू आप डालेंगे वो रेड कलर के लिए डालते हैं, और यहाँ जो वैल्यू डालते हैं वो ग्रीन कलर के लिए डालते हैं, और यहाँ जो वैल्यू डालते हैं आप ब्लू कलर के लिए डालते हैं। तो इन तीनों के कॉम्बिनेशन से आपका जो है एक RGB वैल्यू बनता है जिससे एक कलर बनता है। तो चलिए यहाँ पर कोई वैल्यू डाल देते हैं। ध्यान दें 255 से ज़्यादा वैल्यू आपको डालना नहीं है, उससे कम डालना है या 255 तक डालना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर 255 डाल देता हूँ, यहाँ 99 डाल देता हूँ, यहाँ पर मैं 71 डाल देता हूँ। तो यहाँ पर जो है मैंने इसका जो कलर है वो सेट कर दिया है। अब चलिए, बैकग्राउंड कलर तो ब्लैक दिया हुआ ही है, उसके ऊपर ये कलर कैसा दिखता है हम ब्राउज़र को रीलोड करके देखते हैं। यहाँ रीलोड करते हैं, आप देख सकते हैं ये कलर इसका सेट हो चुका है। तो अब आपको RGB कलर सेट करना आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं और अब यहाँ पर हम HEX वैल्यू के थ्रू कलर सेट करते हैं, यानी कि हेक्साडेसिमल वैल्यू के थ्रू कलर सेट करते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको एज it is copy कर लेता हूँ इसके बाद मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और जो क्लास है उसका नेम मैं चेंज कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं क्लास का नेम HEX लिख देता हूँ और यहाँ पर मुझे HEX वैल्यू देना है तो इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से। और इसके लिए हमें यहाँ पर हैश साइन का यूज़ करना है, ठीक है। और इसके बाद हमें यहाँ पर जो हेक्साडेसिमल वैल्यू है वो देना है, तो मैं यहाँ पर वैल्यू दे देता हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसे रीलोड करके चेक करते हैं। तो रीलोड करते हैं यहाँ पर। अब आप देख सकते हैं इसका कलर इस तरीके से दिखाई दे रहा है। आप इसमें चेंजेस करेंगे तो कलर और चेंज हो जाएगा। यहाँ पर मैं चेंज करके, अ, 8 कर देता हूँ, रीलोड करते हैं। आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो चेंज हो गया है। आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं HSL वैल्यूज़ की। तो इसके लिए ये जो पूरा कोड आप देख रहे हैं इसको मैं एज it is copy कर रहा हूँ और कॉपी करके मैं यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ। पेस्ट करने के बाद अब मैं यहाँ पर HSL वैल्यूज़ का यूज़ करूँगा। तो किस तरीके से करते हैं देखते हैं। यहाँ क्लास का नेम चेंज कर देते हैं पहले, यहाँ HSL लिख देता हूँ और यहाँ जो कलर है उसमें सबसे पहले मैं लिखूँगा HSL और उसके बाद यहाँ पर ये HU के लिए है तो यहाँ मैं 9 डाल देता हूँ और यहाँ आपको परसेंट में वैल्यू डालना है। चलिए यहाँ 100% रहने देते हैं, इसको थोड़ा बहुत चेंज कर देता हूँ, इसको मैं 60 कर देता हूँ। चलिए रीलोड करके चेक करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये कलर इसका सेट हुआ है। आप और चेंज करके देख सकते हैं, यहाँ 30% कर देते हैं, रीलोड करते हैं, ये देख सकते हैं आप और कलर चेंज हो गया है। तो ध्यान दें ये HU के लिए है और यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसका जो फुल फॉर्म होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये HU है, ये सेचुरेशन के लिए है और ये लाइटनेस के लिए है। ये सेचुरेशन के लिए होता है और ये लाइटनेस के लिए होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अब RGBA का यूज़ करके देखते हैं।
अब हम क्या करेंगे कि बैकग्राउंड कलर चेंज करेंगे ताकि आपको और बेटर तरीके से समझ में आए। तो यहाँ पर मैं इसको एज it is copy कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और यहाँ RGBA class का नेम सेट कर देता हूँ। और यहाँ पर हमें जो कलर है, कलर हम यहाँ पर वाइट कर देते हैं और यहाँ पर RGBA value set करते हैं। तो RGBA value set करेंगे तो उसमें क्या करना पड़ेगा, पहले रेड कलर डालना पड़ेगा, फिर ग्रीन कलर डालना पड़ेगा, फिर ब्लू कलर डालना पड़ेगा और फिर यहाँ पर अल्फ़ा वैल्यू डालनी पड़ेगी। तो हाईएस्ट तो अभी 1.0 रहता है, आप इसकी ट्रांसपेरेंसी यहाँ से कम कर सकते हैं। अभी फुल तो 1 पे रहता है तो कम कर सकते हैं। तो चलिए कोई वैल्यू डालकर देखते हैं, बेटर तरीके से समझ में आएगा। यहाँ 255 डाल देते हैं और यहाँ पर 99 डाल देते हैं, यहाँ पर 71 डाल देते हैं। और यहाँ पर मैं जो इसका जो ट्रांसपेरेंसी है यानी कि अल्फ़ा वैल्यूज है वो मैं 0.5 कर देता हूँ, 0.5 यानी कि 50% में इसका जो ट्रांसपेरेंसी है वो कम कर देता हूँ। चलिए रीलोड करके चेक करते हैं, बेटर तरीके से समझ में आएगा। मैं रीलोड कर रहा हूँ यहाँ पर, आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी दिखा नहीं है, वो इसलिए नहीं दिखा है क्योंकि यहाँ मैंने सेमी कॉलन नहीं लगाया है। सेमी कॉलन लगाते हैं और रीलोड करते हैं। अब आप देख सकते हैं ये ट्रांसपेरेंट दिखाई दे रहा है कलर। अगर अभी ये एक्चुअल फॉर्म में होता तो ऐसा होता। अभी मैं दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पर मैं 1.0 कर रहा हूँ वापस से, रीलोड करते हैं। अभी ये ऐसा घेरा कलर है और अभी इसको आप ट्रांसपेरेंट बना रहे हैं तो इस तरीके से बना सकते हैं। अभी मैंने 0.5 किया था, मैं 0.1 कर देता हूँ इसको और रीलोड करते हैं। अब आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब वाइट कलर है तो वो दिख नहीं रहा है, मैं कलर चेंज करके बता देता हूँ आपको। यहाँ मैं ब्लैक कर देता हूँ तो ब्लैक कलर तो आपको ऐसा दिखेगा यहाँ पर, और ये धुंधला धुंधला सा कलर दिखाई दे रहा है। तो आप यहाँ से इसको बढ़ा सकते हैं, जैसे जैसे बढ़ाते जाएंगे ये कलर जो है ऐसे गहरा होता चला जाएगा। तो इस तरीके से आप RGBA values का यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं HSLA values की। तो इसका यूज़ कैसे करते हैं, यहाँ पर इस कोड को मैं कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ और क्लास चेंज कर देता हूँ HSLA, ठीक है। और यहाँ पर जो बैकग्राउंड कलर है उसको चेंज करके देखते हैं।
तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ नाइन, यहाँ पर तो हंड्रेड परसेंट रहने देते हैं, यहाँ पर सिक्सटी सेवन परसेंट कर देते हैं और इसका जो अल्फ़ा वैल्यू है उसको ज़ीरो पॉइंट फोर कर देते हैं। ठीक है, चलिए अब रीलोड करके चेक करते हैं। तो यहाँ पर मैं रीलोड कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो गाइज ये तो बात हुई कि आप वैल्यू किन किन टाइप से सेट कर सकते हैं। अब बात कलर्स की आती है कि कलर तो सारे नेम आपको याद नहीं होंगे, तो कैसे आप कलर्स के नेम फाइंड कर सकते हैं उसको समझ लेते हैं। तो इसके लिए आपको गूगल के पेज पे आना है और यहाँ पर लिखना है आपको H T M L colour code, enter press करना है। सबसे टॉप पे जो लिंक आपको दिखाई देता है यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ आपको ढेरों कलर्स मिल जाएंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको ढेरों कलर्स मिल जाएंगे। जो भी कलर आपको पसंद आता है वो आप कलर यहाँ से सेट कर सकते हैं। आप कलर बना भी सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको HEX वैल्यू मिल जाएगी, आपको RGB वैल्यू मिल जाएगी, आपको HSL वैल्यू मिल जाएगी। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको सारी वैल्यूज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगी, आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो यहाँ से आप जो भी कलर चाहते हैं वो कलर यहाँ से उठा लें और उस कलर का कोड उठा लें और अपने जो HTML डॉक्यूमेंट है जहाँ पर आप CSS अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पर लगा दें। तो गाइस आज के इस लेक्चर के इनसाइट हमने डिस्कस किया CSS Colors के ऊपर। आई होप कि आपको लेक्चर बहुत अच्छे समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।